नमस्कार मैं हूं काजल रस्तोगी और आप देख रहे हैं WNN360 उतर प्रदेश के जनपत बहराईच के विकास खई नवाब गंज अंधरगत ब्लॉक मुख्याले बावा गंज से ग्राम पंचायत दुविधापूर जाने वाली पीड़ाब्लूडी सडक अपनी दुड़ दशा पर रोती नज़रा रही है जिनको देखने के बाद ये बता प से नमस्कार साथियों आज मैं विकास खण नवाब गंज के बलाग मुख्याले बाबा गंज से ग्राम पंचायत दुविधापूर को जो पी डवली डी की सणक जाती है उसकी कवरिज करने आया हूं मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस सणक की इस्थित काफी दैनी हो गई उसके एवज में आज सणक ये दसा हो गई है कि यहां पर चरपहिया दोपहिया वहां की दुबा छोड़ दीजे पैदल चलना भी लोगों का मुश्किल हो रहा है मैं आपको दिखाऊंगा इसकी ग्राउंड जीर रिपोर्ट हमारे साथ बनने रहिए धैन्यमा आपका इलिय इसका मरमतकार कब हुआ था तीन साल पहले उस समय लेकिन मरमतकार से यह नहीं लग रहा है कि इसका मरमतकार नहीं किया गया मरमत इसका मया है जिसे गड़ी गुड़ा जो था है वही जो है मलब मया मरमत बस अब गड़ी गुड़ा पाट करके वह इसके बाद चले गए तो इससे काफी परिशानी भी होती आप लोगों काने जाने में बहुत दिकत हो रही है बाबाब जी क्या नाम आपको अब्दु साल पहले होई थी लेकिन जैसे से कह गया है और वाकी छोड़ दिना इससे तो फिर खराब होगी देखते हैं में लोगों कुछ च्पानी की बाद नहीं है अम मानक के अनुसार इसका मरमत नहीं किया गया आपको आपको लिखंदार बर्मा जी आपके इस गाउं से हैं जैसे हम देख रहे हैं कि बाबा गंज बलाग मुख्याले से आपके गराम पंचा दूधापूर तक जो पी डवलीवडी की सलक गई है जगा जगा काफी तूटका जरजर हो गई है क्या आप बताएंगे सलक का मरमत कार कम हुआ था तेन साल पहले तो उस समय में कैसे मरमत कार हुआ जो इतनी जल्दी इसना ठूट गई इस बारे में आपने लोगों ने कोई आवाज आवाज उठाई है लेकिन इसका कारवाई नहीं हुई WNN 360 News के लिए उत्तर प्रदेश की जनपत बहराईट से कैमरमेन शाहिद हुसैन के साथ संतोष मिश्रा की रिपोर्ट